नमस्कार, बंसल न्यूज देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ विजय कुमार पंड्या और बंसल न्यूज के खास कार्यक्रम बहस गर्म में आप सभी का स्वागत है। और आज बहस गर्म है कांग्रेस की एकजुटता पर। bharat jodo yatra से कांग्रेस अनुशासन और संगठन में कसावट की बात कर रही है, तो वहीं बीजेपी कांग्रेस के दावों को बेदम बता रही है। उनका मानना है कि भीड़ जुटाने से कांग्रेस एकजुट नहीं होने वाली है, लेकिन ये भीड़ क्या जुटाई जा रही है या खुद भीड़ आ रही है? क्या बीजेपी को इसको लेकर कोई संशय है क्या? क्या कहा दोनों ही पार्टियों ने, आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में।
देश के लिए कुछ करने के लिए जब राहुल जी निकले हैं, पूरे देश को चला दिया। जो लोग मस्ती मार रहे कमरों में बैठ के, चाहे कांग्रेस के नेता हो चाहे कोई और हो, आइए लोगों से मिलना पड़ेगा। इस देश को बदलने के लिए जो भेदभावना के माहौल बना हुआ है, जाति पाति का, धर्मवाद का माहौल है, इसको तोड़ के और हिंदुस्तान को जोड़ने का काम करना होगा।
राहुल गांधी की bharat jodo yatra में तिरंगा लेकर चल रहे पंडित DineshSharma जाने अनजाने में ऐसा कुछ कह गए जिसके कई सियासी मायने हैं। उनका मानना है कि कई राज्यों से गुजर रही यात्रा कांग्रेसियों को अनुशासन का पाठ सिखा रही है और एसी में बैठे रहने वाले नेताओं को जमीन पर उतारने का संकल्प लेकर चल रही है। Madhyapradesh में विधानसभा चुनाव को एक साल से भी कम का समय बचा है। ऐसे में सालों से बिखरती आ रही कांग्रेस की एकजुटता को लेकर सीनियर लीडर जयराम रमेश का भी मानना है कि यात्रा से 2023 और 24 में फायदा मिलेगा।
एक बात जरूर है कि bharat jodo yatra से जो हमारे संगठन में नई जान आई है, एकता, अनुशासन, एकजुटता, नई उमंग दिखाई दे रही है। ये 2023 के चुनाव और विधानसभा के और 2024 के चुनाव लोकसभा के, उसमें मैं समझता हूँ कि जरूर फायदेमंद होगा।
हालांकि बीजेपी को कांग्रेस के दावों में कोई दम नजर नहीं आता। बीजेपी का मानना है कि 2023 के चुनाव में कांग्रेस को इसका कोई फायदा नहीं मिलेगा और दूर से एकजुट दिख रही कांग्रेस अंदर से गुटों में बटी हुई है।
पहले दिन का शो करने के लिए सब लोगों को इकट्ठा कर लिया। धीरे धीरे हमने देखा कि यात्रा का हश्र क्या हुआ और आगे चलते चलते बाकी उनके नेता खुद जो यात्रा कर रहे हैं उनके स्टेटमेंट से भी बची खुची कांग्रेस का यहाँ कबाड़ा होना तय है। इसलिए कांग्रेस इस अगर मुगालतों में है तो बनी रहे। Madhya Pradesh में जन कल्याणकारी कार्यक्रम माननीय शिवराज जी की सरकार में हुए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुए, लगातार काम हुए। काम के आधार पर हम जनता के बीच में जाएंगे और जनता का आशीर्वाद वापस भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।
2023 विधानसभा चुनाव में bharat jodo yatra से कांग्रेस को कितना फायदा मिलेगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन यात्रा से Madhya Pradesh में सियासी पारा जरूर चढ़ गया है। Bureau report, Bansal news.
तो क्या वाकई कांग्रेस को लगता है कि भीड़ आ रही है या जुटाई जा रही है या और भीड़ की जरूरत है? बीजेपी भी तंज कस रही है। जरा इस पर बहस गर्म है, बातचीत करते हैं। हमारे साथ मेहमान जुड़ रहे हैं गोविंद बालू साहब, बीजेपी प्रवक्ता हैं, लंबे समय से हर एक मंच पर अपनी बात रखते आ रहे हैं। सर स्वागत है आपका। आनंद जाट साहब, कांग्रेस प्रवक्ता, प्रखर वक्ता, ओजस्वी वाणी के धनी, हमेशा से अपना वक्तव्य या ये कहेंगे अपनी बात मजबूती से रखते हैं हर मंच पर। और बंसल न्यूज के एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। तो सबसे पहले कोई भी पॉलिटिकल रिएक्शन मैं नहीं लूंगा, मनोज जी सबसे पहले आपके पास आता हूं, क्योंकि उस यात्रा में आप करीब से उसको कवर कर रहे हैं, बेहतर समझते हैं कि भीड़ जुटाई जा रही है या भीड़ आ रही है, या कांग्रेस एकजुट होने के लिए भी भीड़ इकट्ठा नहीं कर पा रही है, या कांग्रेस एकजुट हो रही है इसलिए भीड़ इकट्ठा कर रही है, या फिर इससे इतर आपकी आंखों ने, आपके कैमरे ने कुछ और देखा है।
देखिए विजय, भीड़ जुटाई जा रही है तो मैं नहीं कहूंगा, हाँ, लेकिन कांग्रेस की भीड़ आ रही है, क्योंकि लगातार बीते चार पांच दिनों से मैंने इस यात्रा को कवर किया है तो ये दिखाई दे रहा है।
जी।
और आप देखिए पूरी यात्रा में यदि हम जयराम रमेश के बयान को समझते हैं या वो कार्यकर्ता जो राहुल के सबसे नजदीक है पंडित DineshSharma, जिनका हम बयान सुना रहे थे, उसकी, उनकी बात को समझते हैं, तो ये समझ आ रहा है कि राहुल गांधी ने अपने ही कार्यकर्ताओं को, अपनी ही पार्टी को जगा दिया। लंबे समय से हम देखते हैं राजनीति में ये होता है कि कोई व्यक्ति मेहनत कम करना चाहता है लेकिन पाना बहुत कुछ चाहता है। लेकिन अब राजनीति बदली है, राजनीति करने का तरीका बदला। आप घर में बैठकर चुनाव नहीं जीत सकते, आप घर में बैठकर जनता के बीच में अपनी जगह नहीं बना सकते। और इसीलिए bharat jodo yatra को तैयार किया गया, उसका एक प्रोग्राम तैयार किया गया रणनीति के तहत, इसमें आगे बढ़े और उसके जो परिणाम दिखाई दे रहे हैं। राहुल गांधी को लेकर लोगों के मन में कई तरह की बातें होती थी, कई ऐसे लफ्ज जिनका मैं जिक्र नहीं करना चाहूंगा, लेकिन वो एक जो मिथक था वो तोड़ा है राहुल गांधी ने, क्योंकि पैदल चल रहा है रोज बाईस से पच्चीस किलोमीटर। तो हम ये नहीं कह सकते कि भीड़ आ नहीं रही है, भीड़ तो आ रही है, राहुल गांधी का स्वागत भी कर रही।
जी।
कुछ भीड़ वो होती है जो राहुल को देखना चाहते हैं और कुछ वो होते कार्यकर्ता जो चलना चाहते हैं। और अब चले या ना चले, आपको निकलना पड़ेगा, आपको सुबह चार बजे जागना पड़ेगा। तो एक तरह से कहा जाए तो सोई हुई कांग्रेस को राहुल गांधी ने जगा दिया, भारत जोड़ो ने जगा दिया, और उसी के कारण ये चीजें दिखाई दे रही।
जी। नहीं, लेकिन मनोज जी एक सवाल ये एक, एक ये भी बनता है कि अगर सोई हुई है तो स्वाभाविक सी बात है कि एक ऐसे पुशअप की जरूरत थी, या ये कहें कि ऐसी गर्माहट की जरूरत थी, इतनी तेजी की जरूरत थी जैसे राहुल गांधी चलते हैं, यानी कि तेजी आई है, ये आप भी मान रहे हैं।
लेकिन ये कहीं जहां तक बात जी
उस तेजी से कहीं ना कहीं जो सत्ता पक्ष है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई चिंता तो जरूर होगी कि अब चुनाव में मेहनत तो दुगनी करनी पड़ेगी, क्योंकि बीजेपी कहती है हमेशा से कि हम कमर कस के चलते हैं, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हम <laughs> चुनाव में ही रहते हैं, लेकिन थोड़ी मजबूती और दिखानी होगी।
देखिए विजय, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी अब भले ना कहे, अब सामने है पार्टी तो क्या कहेगी, यही कहेगी जो उसको कहना चाहिए। लेकिन अंदर खानों की खबरें तो ये है, मैं दोनों ही पार्टी को समझता हूँ, देखता हूँ नज़दीक से कि राहुल गांधी की bharat jodo yatra को भारतीय जनता पार्टी में बड़े गंभीरता से लिया गया है।
जी
खुद बी डी शर्मा कई बार ये कहते हैं कि हम अपने सामने वाले किसी भी व्यक्ति को, जो भी हमारे सामने होता है, हम कभी आसानी से नहीं छोड़ते हैं, हम गंभीरता से ही लेते हैं। लेकिन ऐसे दौर में जब 2023 का चुनाव, एक लंबी यात्रा Madhya Pradesh से गुजरी है राहुल गांधी की, आज आगर मालवा पहुंची है, तो हमें लगता है गंभीरता के साथ ही लेना पड़ा, क्योंकि बात मालवा और निमाड़ की है विजय, ये भी कोट करने लायक बात।
वाकई। आनंद जाट साहब, आप भी पैदल चले होंगे जहाँ तक मेरा ख्याल है। हालांकि आप आ, सोशल मीडिया पर भी एक्टिव तो रहते हैं, लेकिन फ़ोटो खिंचवाने वालों में से नहीं थे कि जो पैदल चल रहे हैं फ़ोटो भी खिंचवा रहे हैं। कई नेता ऐसे कम पैदल कम चल रहे हैं, फ़ोटो ज़्यादा खिंचवा रहे हैं। तो आपको लग रहा है कि फ़ोटो वाली भीड़ है या ये छपास वाली भीड़ है, या वाकई लोग चलना चाहते हैं, राहुल गांधी के साथ जुड़ना चाहते हैं, कमलनाथ जी का साथ देना चाहते हैं?
संगच्छध्वं संवदध्वं संवो मनांसि जानताम देवा भागम यथा पूर्वे संजानाना उपासते। मतलब हमारे कदम एक हों, हमारे विचार एक हों, हमारा मानस एक हो, इस भाव के साथ भारत को एकजुट करने के लिए राहुल गांधी इस समय Madhya Pradesh में हैं। और राहुल गांधी जी के साथ मैं बुरहानपुर से आगर तक था, आज ही आया हूं और कल वापस उस यात्रा से जुड़ जाऊंगा।
हम्म
तो मैं ये देख रहा हूं कि दो पालियों में ये यात्रा होती है। सुबह साढ़े छः बजे से यात्रा शुरू होती है और साढ़े दस बजे इसका विश्राम होता है। साढ़े तीन बजे से यात्रा शुरू होती है और फिर इसके बाद लगातार साढ़े छः बजे यात्रा का विश्राम होता है।
जी जी
और इस दौरान वो लगभग 25 किलोमीटर की दूरी तय करते हैं। 25 किलोमीटर पैदल चलने के लिए जज्बा चाहिए होता है, अपने नेता के साथ खड़े होने का हौसला चाहिए होता है और वो राजनीतिक डेडिकेशन की आवश्यकता होती है, उस समर्पण की आवश्यकता होती है और वो कांग्रेस के कार्यकर्ता और Madhya Pradesh की आम जनता कर रही है। लगातार राहुल जी के साथ चल रही है और लगातार अपने नेता के उस कठिन तपस्या को हौसला दे रही है, उसे समर्थन दे रही है। राहुल जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि ऐसी चिट्ठियां मुझे मिलती है जिसमें कहा जाता है कि मैं साथ चलना चाहता हूं या मैं साथ चलना चाहती हूं, लेकिन चूंकि मेरे माता-पिता सरकार से डरते हैं इसलिए मैं साथ नहीं चल सकती, लेकिन मेरा पूरा समर्थन आपकी इस यात्रा को है। तो इस देश में जो इस समय पीड़ा का माहौल है, जो टूट-फूट का माहौल है, देश में जो विभाजन की राजनीति है, उस राजनीति के खिलाफ ये bharat jodo yatra इस देश के टूटे हृदय को जोड़ने के लिए एक संबल का काम कर रही है और आज की आवश्यकता है। और यही कारण है इसे इसे राजनीतिक यात्रा कहने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है और आज दोबारा कहूंगा कि इस देश में यात्राएं बहुत हुई हैं, वो सब रथ यात्राएं हैं और रथ यात्राओं के बारे में गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है कि रावण रथी विरथ रघुवीरा।
हम्म
और किस पार्टी के लोगों ने रावण बनकर वो रथ यात्राएं की हैं, ये मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। पैदल चलने पैदल चलने वाले आचार्य शंकर थे, पैदल चलने वाले महात्मा गांधी थे, पैदल चलने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम राम थे।
चलिए, ये आपने जो जो शब्द धर्म संग्राम धर्म संग्राम की बात कर डाली आपने। चलिए, मुझे लगता है मुझे लगता है कि आ, मालू साहब के पास भी जाना पड़ेगा।
जी प्लीज,
मालू साहब, जब से मैंने पत्रकारिता शुरू की है तब से मैं आपको डिबेट्स में देख रहा हूँ और शायद मैं ये ये कह सकता हूँ कि आप हमेशा से मजबूती से बात रखते आए हैं और राजनीति को बेहद करीब से समझते आए हैं। कई बार मीठे, अच्छे, कड़वे अनुभव आपके रहे हैं, तो आपको क्या लगता है एक जनप्रतिनिधि जो विधानसभा में पूरा नहीं टहलता, पूरा नहीं घूमता, एक व्यक्ति इतनी बड़ी यात्रा कर रहा है, क्या वाकई बीजेपी की तैयारी अब और मजबूत होने वाली है?
विजय जी, निरुद्देश, बेसलेस, बिना किसी बात के आप यात्रा निकालें तो आप टाइम पास कर रहे हैं। जहां तक लोगों के आने का सवाल है, लोग देखना चाह रहे थे, कांग्रेस के लोग ही देखना चाह रहे हैं, बाकी कोई नहीं जुड़ रहा है।
हम्म
उन्होंने पहले कहा था गैर राजनीतिक यात्रा निकालूंगा, उसको राजनीतिक यात्रा इसलिए दे दी क्योंकि उसमें लोग नहीं जुट रहे थे।
हम्म
तो आप बेसलेस बात पर, बिना किसी इशू पर, बिना किसी मुद्दे पर, अपने पुराने इतिहास पर मतलब शर्म करने के आ, के अलावा, आप उस पर पश्चाताप करने के अलावा, आप क्षमा मांगने के अलावा बाकी सब काम कर रहे हैं, तो लोगों में इसका कोई प्रभाव नहीं हो रहा। भारतीय जनता पार्टी जरा सा भी उसको कोई तकलीफ नहीं है, वो यात्रा निकालें, दिन भर पूरे साल भर घूमें।
तो सर वो अकेले चलते ना, इतनी भीड़ कहां से आ रही है?
और और मैंने कहा ना, वो पप्पू को देखना चाहते हैं कांग्रेस के कार्यकर्ता कि आखिर दिखता कैसे है हमारे पप्पू, जिनको पप्पू की उपाधि दी है। पहली बात।
ये बहुत आपत्तिजनक है, बहुत आपत्तिजनक है मालू जी, बहुत आपत्तिजनक है ये।
दूसरी बात है कि कांग्रेस का तो कल्चर ही रहा है ठेकेदारी प्रथा का। मध्य प्रदेश ठेकेदारी पे दे दी, अलग अलग ठेकेदारी पर दे दी, और ये ठेकेदारी प्रथा पर देखिए, सुनिए मेरी बात सुन लीजिए, उद्वेलित मत होइए।
आप आप राजनीतिक मर्यादा का ध्यान रखिए और उस पर बात कीजिए, और अन्यथा फेंकू और घोटाले के बारे में मैं बात करूंगा, गलत तरीके से बात मत कीजिए आप।
ये भारतीय जनता पार्टी की सफलता है कि आयत पढ़ते पढ़ते श्लोक पढ़ने लग गए हैं आप लोग। ये भारतीय जनता पार्टी की सफलता है कि सनातन धर्म की बात करने लगे हैं आप लोग, जनेऊ पहनने लगे हैं आप लोग, तिलक लगाने लगे हैं आप लोग,
फेंकू के लोग इस तरह की मर्यादाहीन टिप्पणियां करते हैं क्योंकि फे, फेंकू की राजनीति का आचार और व्यवहार यही है।
चलिए मालू जी, मालू जी ये इस तरह की टिप्पणी
मंदिर जाने लगे हैं आप लोग, नहीं तो सजते करते नहीं
मर्यादाहीन बातें क्यों
मत कीजिए।
थकते थे आप लोग।
करते हैं आप?
मालू साहब,
सुनिए, पूरी बात सुनिए,
गरिमाहीन टिप्पणी करने की क्या आवश्यकता है?
मालू साहब,
पूरी पूरी बढ़िया पूरी बात सुनिए।
बौखलाइए मत, बिल्कुल बौखलाइए मत।
लोग लोग देखना चाह रहे हैं, लोग देखना चाह रहे हैं कि आखिर ये अजूबा कहाँ से आया है, जो आलू को कहता है कि फैक्ट्री में पैदा होता है,
हम्म
अरे मोदी जी के बारे में मत बोलिए इतना सब, वो मोदी जी ने कहा है।
जो कई कई बातों पर इतनी अनर्गल बातें करते हैं जिनका कोई सवाल बेसिर पैर की बात करते हैं, जो संविधान
सर मैं ये कह रहा हूं कि आनंद जी आप आप आप
Bharat Jodo Yatra पर बात कीजिए ना, बेसलेस क्यों बात कर रहे हैं,
के सामने वो अध्यादेश को फाड़ देते हैं।
आनंद जी आप
मुद्दे से क्यों भटक रहे हैं?
देखिए, इससे हमें कोई फर्क, हम तो जनता की सेवा, हम 24 घंटे जनता के बीच में रहते हैं भाई।
आप आप भी मत भटकिए, वो भटक गए तो उनको मैं मैं, मैं सीधे इसी डिबेट पर ले आता हूं। मालू साहब, मालू साहब, मालू साहब, मुझे मेरी आवाज़ आपको शायद अब नहीं मिल रही होगी, आपके साथ ये प्रॉब्लम है।
हमने आपके भ्रष्टाचार को सामने रखकर,
मिल रही है आवाज?
जी जी मिल रही है, मिल रही है विजय जी।
सर मैं ये कह रहा हूं डिबेट पे आइए ना सर, वो कहाँ जा रहे हैं आप?
जी बताइए।
ये ये अनर्गल शब्दों का इस्तेमाल मत कीजिए, आप इतने सर विद्वान प्रवक्ता हैं।
नहीं नहीं देखिए मेरी बात सुनिए विजय जी, नहीं नहीं ये जो आप कह रहे हैं वो आप कह रहे हैं भीड़ आ रही है, भीड़ कहाँ से आ रही है?
हम्म
भीड़ कोई आ नहीं रही है और कोई जनता नहीं आ रही है उसमें। उसमें तो कांग्रेस के वर्कर्स इधर उधर से, ये जो जिनकी जिम्मे जिम्मेदारी है, जिनको ठेकेदारी दे रखी मध्य प्रदेश की, वो लोग इकट्ठा करके ला रहे हैं लोगों को।
नहीं तो आप आप जिस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करें तो क्या सर्कस चल रहा है क्या वहां पे?
बहुत बढ़िया।
और और देखिए देखिए ये नहीं वास्तव में सही बात है, ये तो सभी कहते हैं ना, पूरे देश में एक फेनोमेना बना हुआ है उनके बारे में कि वो समाधान के केंद्र नहीं है, वो समस्या के केंद्र हैं। कांग्रेस के नेता ही कहते हैं कि हम उनके पास जाते हैं समाधान के लिए और समस्या बन के खड़े हो जाते हैं। ये कांग्रेस के नेता कह रहे हैं ऑफ द रिकॉर्ड. तो ये जो आ रहे हैं बिना किसी मुद्दे, कोई मुद्दा ही नहीं उनके पास। देश में क्या परिवर्तन करना चाहते हैं, पुराने आपके जो ब्लू, आगे का ब्लूप्रिंट क्या है, जो पहले की सरकारें चली, आपके नानी, आपके आपकी दादी ने, नाना ने चलाई, उसके।
तो सर अगर अगर वो कोई कोई मुद्दा ही नहीं है तो मैं एक मिनट, मैं मैं जाट साहब आपके पास आऊंगा, लेकिन मैं फिर से मनोज जी के पास जाता हूं। मनोज जी, क्या वाकई इस यात्रा में कोई मुद्दा नहीं उठ रहा है? कोई कोई विषय नहीं है ऐसा जिस पर बात की जा सके? कोई ऐसा विषय नहीं है जिसको लेकर लोग जुड़ रहे होंगे?
देखिए विजय, देखिए विजय, मुद्दे तो है, मुद्दा महंगाई है, मुद्दा किसानों के लेकर है, मुद्दा यदि हम बात करें तो बेरोजगारी है जो कांग्रेस कह रही। लेकिन बड़ी बात यह विजय, ये आज का मुद्दा ही हमारा ये है कि क्या कांग्रेस अनुशासन वाली पार्टी बनती जा रही, क्या कांग्रेस के भीतर वो गुटबाजी जिसकी हम चर्चा किया करते थे उसको दूर करने की तैयारी। और आप देखिए राहुल गांधी एक नई राह पर है, वो अपनी कांग्रेस को नए तरीके से खड़ा करना चाहते, गढ़ना चाहते। और इस बात को लेकर आपको याद होगा कमलनाथ भी कई बार कहते थे कि हमारी यदि किसी से सामना होना है तो भारतीय जनता पार्टी के संगठन से होना। और भारतीय जनता पार्टी का संगठन क्या करता, संघ के साथ चलने वाला संगठन है जो सिखाता है कि सुबह उठिए, अपने काम में लग जाइए, जिस काम को आपको सौंप दिया जाए वो जब तक पूरा ना हो चैन से मत बैठिए। और यही इसीलिए कैडर बेस्ड पार्टी कही जाती। लेकिन कांग्रेस कैडर बेस्ड पार्टी नहीं, कांग्रेस व्यक्ति विशेष पार्टी है। पर अब चीजें बदली है और राहुल गांधी उसको वही लेकर जाना चाहते हैं। तो मुझे लगता है किसी की भलाई बुराई की जगह ये समझने की जरूरत है, ये भारतीय जनता पार्टी को भी समझना पड़ेगा। और एक नई राजनीति को जो गढ़ने की तैयारी है कांग्रेस की, उसने भारतीय जनता पार्टी से तो सीखा है कि हमें ये करना पड़ेगा, क्योंकि वही भारतीय जनता पार्टी जो दो से चार सौ तक पहुंचने की तैयारी में है, अलग-अलग स्टेट में उनकी सरकार, जहां कांग्रेस की सरकार रहा करती थी, तो हुआ कैसे। लेकिन देर से सही पर दुरुस्त आने की तैयारी है कांग्रेस की। जहां तक बात करें कि भीड़ जुटाई जा रही आ रही है, तो विजय आप और हम सब जानते हैं, कोई भी पार्टी हो, बीजेपी या कांग्रेस, जब जब कोई सभाएं होती है तो फिर भीड़ कैसे आती है ये हम सब जानते हैं। तो पर मुझे लगता है कि इसको बड़े ही एक अलग नजरिए से देखने की जरूरत है। कांग्रेस के भीतर जैसा जयराम रमेश कह रहे थे, जान फूंक दी इस यात्रा ने, तो कितनी जान फूकी ये तेईस और चौबीस में समझ आएगा।
जी। क्या जी
लेकिन बड़ी बात यह है कि कहीं ना कहीं वो कार्यकर्ता जो घरों में सोता रहता था, सुबह पांच बजे जागना पड़ रहा उसको, जागेगा तो काम भी करेगा, करेगा क्या?
हम्म हम्म जाट साहब, आपको लग रहा है कि बीजेपी, क्योंकि आप आपकी कांग्रेस की तरफ से भी कहा कि बीजेपी अभी इस आंधी को समझ नहीं रही है, और जिस तरह से मालू साहब बोल रहे हैं, मुझे लगता है कि वो आपकी बात को और साबित कर रहे हैं, एक्सेप्ट ही नहीं करना चाह रहे हैं कि कहीं लोग जुड़ रहे हैं, कहीं लोग जुट रहे हैं। कहीं से तो खबरें आ रही होंगी सर। युद्ध के पहले अगर आप अपने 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 सामने वाली पार्टी को अगर आप ऐसा आंकेंगे तो फिर आगे कैसे बढ़ेंगे? मैं आपसे पूछ रहा हूं जाट साहब कि क्या ये वो तैयारी है जिसमें एक अनुशासित पार्टी होकर कांग्रेस ये चुनाव जीतने की जुगत में है?
विजय जी, बहुत अच्छा सवाल है। मैं दो घटनाओं के माध्यम से आपको बताता हूँ। इंदौर में जब यात्रा रुकी तो रात्रि विश्राम इंदौर में था और मैं अपने पार्टी के साथियों के साथ सर्राफा बाज़ार इंदौर में कुछ खाने पीने के लिए रात में निकला था।
हम्म।
तो एक दुकान पर जब उन्होंने मेरे गले में वो पास देखा यात्री का कि भारत यात्रा के मीडिया कमेटी के व्यक्ति हैं, तो उन्होंने पेमेंट लेने से इनकार कर दिया।
bharat jodo yatra के। हम्म हम्म
सर, ये मतलब मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ, एक शब्द झूठ नहीं है। और उस नहीं, बिल्कुल नहीं था कि उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि हमसे बहुत गलती हुई और उन्होंने अपने दो बार की गलतियों का पश्चाताप किया और उन्होंने ये बताया कि ये महंगाई आज से पहले, वो आज से पहले कभी नहीं थी।
पर वो कांग्रेसी भी तो हो सकता है सर, ये कैसे पता किया आपने? हाँ हाँ, वो पश्चाताप उन्होंने आपसे, वो पश्चाताप आपसे पैसे नहीं लेके पूरा किया।
नहीं नहीं, पश्चाताप यह है कि कल जब राहुल जी इंदौर में चलेंगे तो मैं चलूंगा।
फिर
और वो आए उस यात्रा में, मेरा नंबर लिया, मुझसे बात की और उन्होंने जब इस इस तरह की बात कही और उन्होंने कहा कि ये महंगाई आज से पहले इतनी कभी नहीं थी।
हम्म मालू साहब, आप ही के इंदौर में लोग पश्चाताप कर रहे हैं क्या?
और उसके बाद दूसरी घटना बताता हूं विजय जी, एक एक बस तीस सेकंड और लूंगा।
हम्म ए जी बिल्कुल।
एक दीदी आई
जी
हम्म
और आ, मैं उनसे कह रहा था कि दीदी पानी मिलेगा, तो कि हाँ पानी मिलेगा, खाना मिलेगा, घर सामान्य घर इंदौर का, मैंने सिर्फ पानी मांगा था, तो उन्होंने सामान्य घर था और उन्होंने कहा कि खाना भी मिलेगा।
हम्म हम्म
आप लोग की तपस्या को सैल्यूट है, आपके नेता की तपस्या को सैल्यूट है।
नहीं, वोट मिलेगा क्या?
ये मध्य प्रदेश सर वोट के लिए नहीं है, ये वोट जोड़ो यात्रा नहीं है, ये वोट जोड़ो यात्रा नहीं है।
खाना पानी तो हम भी पूछ लेंगे सर। जाट साहब अगर आप हमें कहीं मिल जाएंगे तो मैं भी चाय पानी पूछ लूंगा आपको।
वोट के लिए, वोट के लिए उन्होंने राम रथ यात्रा की थी, उन्होंने एकता यात्रा की थी।
वोट मिलेगा क्या? हम्म
वो हम उनकी तरह नहीं है ना, क्योंकि तुलसीदास जी उनकी उनकी तुलना करते हैं रावण से। हमारी यात्रा वोट जोड़ो यात्रा नहीं है, देश जोड़ो यात्रा है, भारत जोड़ो यात्रा है।
मालू साहब चलिए, आप आपने अपना पक्ष रख दिया।
जी।
मालू साहब, इंदौर में लोग पसंद कर रहे हैं, जुट रहे हैं, दुपट्टा देखकर जो है सेवा करने का मन बना रहे हैं।
देखिए, ये देखिए, अगर आपके, आप जितनी बात कर रहे हैं कि अलग जगह रहे हैं, ये सब कर रहे हैं,
हम्म
मुझे समझ में नहीं आता। ये पश्चाताप यात्रा है, ये पापाताप यात्रा है, ये तो अभी सिद्ध हो जाएगा। गुजरात और हिमाचल के परिणाम आठ तारीख को आ जाएंगे, तब पता लग जाएगा इसका इम्पैक्ट कितना है और लोगों में क्या इसमें नज़र आ रहा है कि राहुल गांधी ये जो इतना कांग्रेस दावा कर रही है, मैंने कहा ना कोई ब्लू प्रिंट आगे का, विकास का, सुशासन का, क्योंकि जब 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 देखिए 1977 में सरकार गई, भ्रष्टाचार के कारण गई, उसके बाद राजीव गांधी ने खूब प्रचंड बहुमत से सरकार बनाई, वो भ्रष्टाचार के कारण गई, मनमोहन सिंह जी की सरकार भ्रष्टाचार के कारण गई।
हम्म सर 2018 मत भूलिए ना सर, क्या क्या लाइटली लेंगे कांग्रेस को आप?
तो मैं, ये इतिहास है भ्रष्टाचार का, इस पर कोई बात नहीं कर रहे हैं वो।
वो बात केवल मैंने कहा ना कि कांग्रेस का अनुशासन, इसके पहले उनके कमलनाथ जी ने और दिग्विजय सिंह जी ने कहा भाई अभी गुटबाजी बंद करो, यात्रा निकल जाने दो, तब तक के लिए स्थगित करो। तो इस, ये इस गुटबाजी को स्थगित कर चारों पांचों नेता एक साथ मिल गए, क्योंकि उनके तो आका जहां जा रहे हैं, जो उनके मालिक जा रहे हैं, कांग्रेस के जो प्रोपराइटर जा रहे हैं, तो उसमें तो उनको साथ में चलना ही पड़ेगा सबको और एक साथ लेना ही पड़ेगा। लेकिन कांग्रेस की गुटबाजी खत्म हो जाएगी, अनुशासन आ जाएगा, ये तो एक मिराकल है, ये तो एक कपोल कल्पित बात है, ये कभी सच नहीं हो सकता। जिस आदमी ने, ये जिस पार्टी ने अपने कैडर को समाप्त कर दिया और जिस पार्टी ने केवल वंशवाद की बात करी हो, उन्नीस सौ उनहत्तर में ही समाप्त हो गई कांग्रेस का संगठन, तो संगठन कांग्रेस अलग हो गई, सत्ता कांग्रेस अलग हो गई, तो सत्ता के लिए कांग्रेस है, बाकी जनता के लिए कांग्रेस नहीं है। ये जो यात्रा निकल रही है इसमें कोई भी ऐसा उद्वेलन, कोई लोगों के मन मस्तिष्क में कोई बात आ रही, वो पूछते हैं भाई कांग्रेस ने पहले किया उसके बारे में क्या कहना है और आप आगे क्या करोगे।
मैं एक सवाल, चलिए मैं रोक रहा हूं आपको, आपने अपनी बात रख दी।
अभी आपने 2018 में ही कहा था कि 10 दिन में मुख्यमंत्री बदल दूंगा, कर्ज माफी नहीं हुई तो आपने क्या किया?
मालू साहब, आनंद जी, आनंद जी, जो जो बात आज आप कह रहे हैं, जो आज के सिनेरियो में बात हो रही है, जो आज के परिप्रेक्ष्य में बात हो रही है, जो आज के मुद्दों पर बात हो रही है, साल भर तक इन्हें जिंदा रख पाएंगे क्या?
बिल्कुल रख पाएंगे। और अभी तो ये ये जो bharat jodo yatra है Madhya Pradesh से चार तारीख को राजस्थान प्रवेश कर जाएगी।
हम्म
अभी आप देखते जाइए, पहले कहा था कि तमिलनाडु में तो भीड़ जुट जाएगी जब कन्याकुमारी से यात्रा शुरू हुई, फिर कहा कि केरल में तो भीड़ जुट जाएगी, फिर कहा था कि कर्नाटक में तो भीड़ जुट जाएगी, फिर कहा था कि तेलंगाना में तो जुट जाएगी, फिर कहा था आंध्र प्रदेश में जुट जाएगी, फिर कहा था महाराष्ट्र में असली परीक्षा महाराष्ट्र ने दिखाया, अभी Madhya Pradesh दिखा रहा है। रोज देख रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता कि राहुल गांधी जी की सेना जो है पूरे Madhya Pradesh में आज भाजपा की आंखों की किरकिरी बनी हुई है। किस प्रकार से वो यात्रा जो है महंगाई पर लोगों में अलग जगा रही है, बेरोजगारी पर अलग जगा रही है, किस प्रकार से देश में Madhya Pradesh के अंदर जो छोटे-छोटे युवा थे जिन्होंने व्यापम के अंतर्गत नौकरी और चिकित्सा की पढ़ाई के लिए आवेदन किया था, उनकी तपस्या को छीन लिया गया, उनकी तपस्या को लूट लिया गया।
जी,
जो मोरबी में पुल गिर गया, यह भ्रष्टाचार के बिल्कुल
ये बात कांग्रेस समझ पा रही है क्या? ये जो भीड़ दिख रही है ना, मैं एक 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 आखिरी सवाल आपसे पूछता हूं, ये जो भीड़ दिख रही है, जहां कई बार बूथ पर बूथ कार्यकर्ता नहीं मिलता आपको, कई बार ऐसी स्थिति होती है, माफी चाहूंगा मैं आपसे ये कहते हुए, लेकिन इस भीड़ में से वो युवा शक्ति आपके साथ जुट रही है क्या, जो बूथ तक काम करती है?
जी
और यही स्ट्रैटेजी, यही मजबूती है बीजेपी की।
सर, आप यात्रा के फुटेज निकालिए और मालू साहब को भी दिखाइए और बीजेपी के जो लोग आए उन्हें दिखाइए कि राहुल गांधी जी के आसपास युवा ही युवा चल रहे हैं और इतनी बड़ी यात्रा को बिना युवाओं की शक्ति के संतुलित नहीं किया जा सकता है और युवा ही युवा चल रहे हैं।
नहीं, कुछ भ्रमित युवा भी जुड़ जाते हैं ना। चलिए, क्या होता है ना जाट साहब, कई बार भ्रमित युवा भी जुड़ जाते हैं, क्योंकि स्वरा भास्कर को लेकर भी कोई बहुत सारी बातें हुई हैं।
भ्रम, हाँ क, मैं करता हूं ना स्वरा भास्कर जी के बारे में अभी अगर आप प्रश्न पूछना चाहते हैं मैं बात करना चाहूंगा।
हाँ, वो कल हो गई सर डिबेट उस पर।
कन्हैया कुमार और स्वरा भास्कर और सुशांत कुमार क्या हैं? ये आइकॉन है आपके।
आपकी नाकारा सरकार इन्हें जेल में डाले, मैं तो चाहता हूं डाले ना।
ये आइकॉन है यात्रा के, जिसने जिसने भारत तोड़ने की वो इंशाअल्लाह टुकड़े होंगे,
नाकारा है Madhya Pradesh के गृह मंत्री, देश के गृह मंत्री
चलिए एक लास्ट रिएक्शन,
वो इंशाअल्लाह
नाकारा है।
एक लास्ट रिएक्शन,
टुकड़े होंगे।
अगर ये टुकड़े टुकड़े कहेंगे तो आप लोग क्या कर रहे
और स्वरा भास्कर ने किस तरह सेना का मनोबल तोड़ा,
एक लास्ट रिएक्शन में मनोज जी,
हो? आप केवल बदनाम करने की राजनीति करते हो और इसका जवाब आपको भारत और Madhya Pradesh की जनता
वो सुशांत सिंह, ये आपके आइकॉन है, कोई शंकराचार्य हैं ये,
जी।
देगी।
ये शंकराचार्य हैं कोई,
हिंदुस्तान की जनता को बेवकूफ बनाना बंद कीजिए।
सर
ये
दो करोड़ रोजगार
आनंद जी,
कोई विद्यापति हैं,
रोजगार का सवाल आज जिंदा है, नोटबंदी क्यों हुई उसका सवाल आज जिंदा है।
आनंद जी समय कम है, समय कम है, मैं रोक रहा हूं आपको, रोक रहा हूं।
ये जनता के।
बालू साहब रुकिएगा, एक लास्ट रिएक्शन मनोज जी आपका कि एकजुट होती हुई भीड़ कांग्रेस भी एकजुट नजर आती है क्या? और सवाल ये कि ये जो एक साल पहले का जो मूवमेंट बन रहा है ना, इसको उस भीड़ के साथ साथ कनेक्शन लंबे समय तक चल पाएगा क्या? आप क्या देख रहे हैं कि अभी जो क्या होता है ना, कई बार कि देशभक्ति का गाना बजता है तो कई बार हमें भी थोड़ा सा गुस्सा आने लगता है, कई बार हमारे भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं, लेकिन फिर दस मिनट बाद वहीं आपने पॉपकॉर्न खाया, घर चले गए।
हम्म, हम्म।
ये ये भक्ति जो अभी दिख रही है, ये जो शक्ति अभी दिख रही है, ये जो स्ट्रैटेजी अभी दिख रही है, ये लॉन्ग टाइम तक, लंबे समय तक स्थिर रहेगी क्या?
बिल्कुल यही सबसे बड़ा सवाल है। यदि राहुल गांधी जहां से गुजर रहे हैं वह ऊर्जा का संचार करके जा रहे हैं, तो अब अगली जो पीढ़ी है या जो यहाँ रहने वाले लोग हैं, चाहे वो Madhya Pradesh के नेता हो, राजस्थान से निकलेंगे तो राजस्थान के नेता हो, क्या वो रख पाएंगे? ये निश्चित रूप से एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि चुनाव में अभी कोई ऐसा नहीं है कि अगले महीने चुनाव होने वाले, लंबा वक्त है, एक साल का वक्त है। और फिर बीजेपी जैसी पार्टी है वो सबक भी लेती है, समीक्षा भी करती है। यदि आपकी यात्रा यहाँ से गुजरी है तो वही देखेगी कि कहाँ कहाँ कितनी स्थितियाँ, कौन कितने लोग गए। देखिए, मंच पर बैठकर बात करना एक अलग है, लेकिन अंदर बैठकर बात करना और समीक्षा करना कि उनकी पार्टी या राहुल गांधी यहाँ से गुजरे थे तो हमें और किस बात की करने की जरूरत होगी। आज मेरी एक बड़े वरिष्ठ नेता से बात हो रही थी तो उन्होंने साफ कहा कि यात्रा बहुत अच्छी है, लेकिन एससी एसटी इन सबको साधने की जरूरत पड़ेगी जहां हम थोड़े से कमजोर हैं। उन्होंने माना है यात्रा के बीच में आज मेरी एक वरिष्ठ नेता से बात हुई है विजय, तो हमें लगता है कि यही सबसे बड़ा एक चैलेंज रहेगा पार्टी के सामने कि यात्रा तो निकल जाएगी, लेकिन यात्रा के बाद उस ऊर्जा के संचार को बढ़ाते रहना, क्या वो वरिष्ठ नेता कर पाएंगे? ये निश्चित रूप से तेईस और चौबीस में नजर आएगा।
वाकई, और उसी स्ट्रेटेजी के साथ आगे बढ़ना, उसी मजबूती से आगे बढ़ना और उन कमियों को जो कांग्रेस अपने अंदर खोजती है या उन्हें लगता है कि ये कमियां थी जो अब पूरी हो रही है, लेकिन वहीं बीजेपी को भी इन पर अपना एक्शन और रिएक्शन तैयार करना होगा। हालांकि साल भर का वक्त है, लेकिन फिर भी ये समय कहीं रुकता नहीं है, बहुत तेज़ी से गुजरता है और आप सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर चुनाव में जनता के पास वादों के अलावा कुछ नहीं बचता कि आप वादे लेकर जाएंगे। वादों से ज़्यादा काम और विकास की और ज़रूरत महसूस करती जनता। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए, बातचीत के लिए। बहस गर्म में फिलहाल इतना ही।